अगर दोस्तों आपने भी Airtel का नया सिम कार्ड लिया, उसे आप एक्टिवेट करना चाहते हैं या किसी अन्य सिम को अगर आपने Airtel में पोर्ट करवाया है उसे आप एक्टिवेट करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको लैब दिखाऊंगा कि मात्र पाँच मिनट के अंदर आप आसानी से Airtel के किसी भी सिम कार्ड को एक्टिवेट करवा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मान के चलिए अगर आपका नेटवर्क नहीं आ पा रहा है या टेली वेरिफिकेशन फेल बता रहा है तो इसका भी सोल्यूशन आपको इस वीडियो के बाद में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगा, अभी तक हमारे चैनल पर आप नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपने जो भी नया सिम कार्ड लिया है उसको आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में लगाना है। लगाने के बाद आपको ये चेक करना है कि उसमें नेटवर्क आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर दोस्तों नेटवर्क नहीं आ रहा तो इसका सॉल्यूशन भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अगर उसमें नेटवर्क आ चुका है तो आपको कुछ भी नहीं करना। ये जो नंबर है दोस्तों टेली वेरिफिकेशन नंबर है, Airtel के ऑफिशियली नंबर जारी किया गया है 59059, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप कॉल करेंगे सबसे पहले आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए पूछा जाएगा। हिंदी, इंग्लिश सभी लैंग्वेज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। जो भी आपकी लैंग्वेज है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको ओटीपी एंटर करने के लिए पूछा जाएगा। तो अब ये ओटीपी आपको कहाँ मिलेगा ये भी मैं आपको दोस्तों सबसे पहले जब भी आपने नया सिम कार्ड लिया था उस टाइम आपने एक अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर दिया था, उस नंबर पर आपको ये ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को दर्ज करने के बाद दोस्तों ये आपसे पूछा जाएगा कि अगर आप इंटरनेट सेवा चालू करवाना चाहते हैं तो एक दबाएं, अगर नहीं करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप दो भी दबा सकते हैं। आप अपने हिसाब से यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो टेली वेरिफिकेशन है कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी, जैसे आपका आधार नंबर जो भी आपने आइडेंटिटी प्रूफ दिया था उसका नंबर भी आपसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा आपकी डेट ऑफ बर्थ भी पूछ सकते हैं, आपका एड्रेस भी, भी पूछ सकते हैं। पूछने के बाद दोस्तों आसानी से टेली वेरिफिकेशन होने के बाद आपका Airtel का नया सिम कार्ड मात्र 15 मिनट के अंदर आसानी से एक्टिवेट हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों मान के चलिए आपका Airtel का नया सिम कार्ड में नेटवर्क नहीं आ पा रहा है तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो भी रिटेलर है जिससे आपने नया सिम परचेज किया उससे आपको कॉन्टैक्ट करना है, क्योंकि दोस्तों उसने जो आपकी एफआरसी है वो यहाँ पर सही से फिल नहीं की है। तो दोस्तों यहाँ पर इसका सोल्यूशन यही है कि आपको रिटेलर से कांटेक्ट करना है। अगर नेटवर्क आ चुका है या टेली वेरिफिकेशन फेल बता रहा है तो आप यहाँ पर Airtel के कस्टमर केयर से कॉल कर सकते हैं। 198 इसका नंबर है या 199 पर भी कॉल कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको कोई परेशानी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा, या इनके कस्टमर केयर को भी कॉल कर सकते हैं, वहां से भी आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल सके।